नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यश तिवारी, आप देख रहे हैं cricket fatafat का पाँच सौ छिहत्तरवां एपिसोड। आज चौबीस मार्च की तारीख है। IPL में सिर्फ दो दिन का समय बचा हुआ है और रोज की तरह आज भी IPL को लेकर दिन भर की दस बड़ी खबरें लेकर हम हाजिर हैं। तो सारी खबरें बताएंगे एक के बाद एक, देर मत कीजिए, एंड तक वीडियो को देखिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों IPL की तमाम खबरें, न्यूज, फैक्ट्स, अपडेट सबसे पहले देते हैं, तो लाइक और शेयर तो आप वीडियो को करते ही। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाइए। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो के आज दिन भर की पहली बड़ी खबर के हवाले से। तो अश्विन ने बड़ा खुलासा कर दिया विराट कोहली को लेकर। अश्विन ने कहा है कि विराट कोहली दो हज़ार तेईस में फिर से rcb के कप्तान बन जाएंगे। लगातार ये मांग भी उठ रही थी, ये सवाल भी आ रहे थे, अब क्या ऐसा होगा ये तो समय बताएगा, बट अश्विन ने अभी एक बड़ी बात कहकर दो हज़ार तेईस के लिए बहुत बड़ी बस जरूर क्रिएट कर दी है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दिन भर की दूसरी बड़ी खबर की, लेकिन उससे पहले IPL में आप मालामाल होने का मौका सौरव गांगुली के साथ बिल्कुल मत छोड़ना। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक डाल दी है, खोलिए माई इलेवन सर्कल ऐप को अभी डाउनलोड कर लीजिए। एक करोड़ रुपए का पहला प्राइज है, हर साल लोग जीत रहे हैं और इस बार तो दादा खुद देने वाले हैं। बड़ी बात यह नहीं, बड़ी बात यह है कि अगर आप एम सी पी दो हज़ार बाईस नाम का ये जो कूपन कोड है ये यूज करते हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपए मिलते हैं, बीस परसेंट का स्पेशल डिस्काउंट मिलता है और वी वी एस लक्ष्मण के साथ खेलकर हर मैच में जीते हुए अमाउंट का पांच गुना कैश आप कमा सकते हैं। पचास रुपए लगाएंगे तो ढाई सौ तीन सौ रुपए कमा सकते हैं, बाकी पंद्रह सौ रुपए तो फ्री में है। तो देर मत कीजिए, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स से खोलिए, M C P twenty twenty two code इस्तेमाल कीजिए, माई इलेवन सर्कल आपको डाउनलोड कीजिए और मालामाल हो जाइए। चलिए दोस्तों दूसरी बड़ी खबर की अब हम बात करते हैं। तो ये रिपोर्ट आ रही है रोहित शर्मा को लेकर। रोहित शर्मा ने बड़ी बात कह दी है और एक प्री मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरह प्री टूर्नामेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें इन्होंने कहा है कि Ishan Kishan to open with me, uncertainty over Surya even in April. मतलब भाई अप्रैल तक सूर्य कुमार यादव को लेकर अभी अनसर्टेनिटी आने वाले सात दस दिनों तक है। दूसरी बड़ी चीज कि ईशान किशन ओपनिंग करने वाले हैं रोहित शर्मा के साथ। अब डिवॉल्ट ब्रेविस किस पोजीशन पर उतरेंगे ये भी एक सवाल है, शायद नंबर तीन, बट रोहित शर्मा ने बहुत सारी चीजें क्लियर कर। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दिन भर की तीसरी बड़ी खबर की। तो दीपक चहर को लेकर बड़ी खबर है। दीपक चहर कंफर्म्ड हो चुके हैं अप्रैल तक IPL से बाहर। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने फाइनली रिपोर्ट कर दिया है दैट कि दीपक चहर उनके साथ नहीं होंगे अप्रैल तक, इवन अप्रैल में भी बाहर रह सकते हैं। हालांकि कहा यह जा रहा था कि शुरुआती एक दो मैच नहीं खेलेंगे, बट अब रिपोर्ट जो है वो ऑल्दो क्लियर कर रही है कि शायद मार्च नहीं अप्रैल में भी बहुत लंबा समय दीपक चहर चेन्नई के साथ रहेंगे नहीं। And C S K now confirm this. तो अब दीपक चहर का शू कौन लेगा, कौन उनकी जगह भरेगा, ये तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। कमेंट बॉक्स नीचे अपनी राय इस पर जरूर लिखिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं दिन भर की चौथी बड़ी खबर की। तो रोहित शर्मा ने एक और बड़ी बात कह दी प्री टूर्नामेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में। रोहित शर्मा ने कहा कि no Mumbai home advantage with us.
मुंबई में जरूर मैचेस हो रहे हैं, बट रोहित शर्मा बोल रहे हैं कि मुंबई शहर में मैच होने का होम एडवांटेज हमारे पास नहीं रहेगा, मुंबई इंडियंस के पास नहीं रहेगा। हालांकि मैं इस बात से एग्री नहीं करता हूं, मुंबई में जितना cricket रोहित शर्मा ने खेला है उसका सीधा सीधा एक एडवांटेज तो एमआई के पास रहेगा और एमआई के चांसेस इससे IPL में प्लेऑफ तक पहुंचने को लेकर बहुत ज्यादा बढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं दिन भर की पांचवी बड़ी खबर की। तो IPL दो हज़ार बाईस की टिकट सेल्स को लेकर अब तक की शायद सबसे बड़ी रिपोर्ट ये निकल कर आई है। IPL दो हज़ार बाईस में जो टिकट सेल्स है वो दोस्तों कल शुरू हो चुकी है। बुक माई शो पर जाकर आप टिकट बुक करा सकते हैं। लिमिटेड सीट्स है, हर एक मैदान पर हमें बोल सकते हैं कि सिर्फ पच्चीस पच्चीस परसेंट ही लोगों को खेलने की जाने की अनुमति है। And this is going to be a huge thing. पांचवी बड़ी खबर, शायद आई मेरे को ऐसा लगता है मुंबई शहर के लोग अगर देख रहे हैं तो उनके लिए शायद बड़ी चीज। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अब दिन भर की छठवीं बड़ी खबर की। तो ये रिपोर्ट सत्ताईस तारीख को होने वाले rcb पंजाब के मैच के हवाले से आ रही है। अब भाई देखो, सीधी बात है कि पहला मैच हमने आपको बताया था चेन्नई के के आर के वाले मैच में कितने कितने प्लेयर्स अनुपलब्ध रहेंगे, उसके नाम मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। बट सत्ताईस तारीख को rcb और पंजाब का मैच होगा और इस मैच में भी चार बड़े विदेशी प्लेयर्स और बड़े नामी विदेशी प्लेयर्स दोनों ही टीमों के हवाले से नहीं खेलने वाले। अगर आप rcb की बात करें तो सत्ताईस तारीख को होने वाले मैच में ग्लेन मैक्सवेल और जोश हेजलवुड खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। दोनों rcb की टीम में अहम भूमिका निभाने वाले, स्पेशली हेजलवुड और मैक्सवेल का जो रोल रहेगा वो विराट ने पहले ही डिफाइन करके रखा है, इस मैच में नहीं खेलेंगे। पंजाब के हवाले से बेस्ट्रो जो कि शायद इस टीम के विदेशी कोर की धुरी है, एंड कगीसो रबाडा जो कि शायद सबसे बड़ी उम्मीद है पंजाब की, ये दोनों ही नहीं खेल रहे हैं। तो पंजाब के लिए भी और इवन rcb के लिए भी, इन दोनों ही टीमों के लिए बड़े बड़े विदेशी प्लेयर्स पहले मैच में उपलब्ध नहीं रहेंगे। और यहां से एक चीज और तय हो गई कि जब आप मार्च में IPL शुरू करते हैं तो आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, और इस बात को अब एविडेंटली कोई भी बोल सकता है क्योंकि जो कंडीशंस बदल रही है वो इस बात को सीधा सीधा वाकया तौर पर आपके सामने रख रही है। तो मेरे हिसाब से IPL अगले साल से समय पर हो, अप्रैल में हो, मतलब एक हफ्ता लेट ही हो, ताकि प्लेयर्स तो उपलब्ध हो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं दिन भर की सातवीं बड़ी खबर की। तो रैना ने बड़ी बात कह दी। सुरेश रैना ने चेन्नई सुपर किंग्स के अगले कप्तान को लेकर कई सारी बातें कही, क्योंकि रैना पहले भी ड्रेसिंग रूम का हिस्सा रह चुके हैं, उनकी ये बातें बहुत हद तक सही निकल सकती है। रैना ने कहा है Jadeja, Rayudu, Bravo and Uthappa have a chance to captain C S K. Future में इन चार के पास चांस होगा। हालांकि मुझे नहीं लगता कि रायडू के पास कोई चांस है, मुझे ये भी नहीं लगता कि उथप्पा या ब्रावो के पास चांस है। जो चांस है वो जडेजा के पास है, और इसीलिए इस बार जब रिटेंशन हुआ था तो फर्स्ट रिटेंशन सी एस के की टीम ने सोलह करोड़ रुपयों का जडेजा को दिया था। तो मेरे को तो जडेजा ही लग रहा है, बाकी आपकी क्या राय है, चेन्नई का अगला कप्तान इस साल या अगले साल कौन होगा, अपनी राय लिखिए। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दिन भर की नौवीं बड़ी खबर की। तो ये रिपोर्ट रवि शास्त्री के हवाले से निकल कर आ रही है। रवि शास्त्री ने Bharat के भविष्य के कप्तान को लेकर बड़ी बात कही। उन्होंने कहा India will looking solid captain for the future in I P L fifteen. जो इस बार IPL हो रहा है, पंद्रहवां संस्करण जो हो रहा है, उसमें भारतीय टीम बी सी सी आई भी अपने भविष्य की कप्तानी को तलाश रहा होगा, क्योंकि हमने जिस जिस संख्या में भारतीय कप्तान देखे, आप ऊपर से नीचे तक उठा लीजिए, पंजाब को मयंक अग्रवाल मिल गए, उधर ऋषभ पंत दिल्ली को मिल गए, संजू सैमसन राजस्थान को मिल गए, के के आर को श्रेयस अय्यर मिल गए, लखनऊ को के एल राहुल मिल गए, यहाँ रोहित शर्मा एम आई के पास है। तो जिस तरह से भारतीय कप्तान मौजूद है, कुछ बड़ा हमें भारतीय cricket का भविष्य इसी साल के IPL में दिख जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दिन भर की दसवीं बड़ी खबर की। तो राशिद खान ने बड़ी बात कह दी टूर्नामेंट से पहले। उन्होंने कहा I can't afford loose ball against Rishabh Pant and Shreyas Iyer. Shreyas Iyer और ऋषभ पंत के खिलाफ मैं इस बार लूज बॉल अफोर्ड नहीं कर सकता हूं, क्योंकि अगर मैंने की तो मैं बहुत पिटूंगा। ये कह रहा है राशिद खान। आपकी क्या राय कमेंट बॉक्स में बताइए। थी दिन भर की दस बड़ी खबरें। भाई माई इलेवन सर्कल ऐप पर अपना अकाउंट जरूर बना लेना, M C P twenty twenty two code का इस्तेमाल कर लेना, बहुत मजा आने वाला है, माला माल हो जाएंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए।
Game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk.
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया जिम्मेदारी से और अपने जोखिम पर खेलें।